नमस्कार, मैं आकांक्षा तिवारी आप सबका स्वागत करती हूँ वायरल वर्सेस फैक्ट में। जैसा कि आपका VFN News ने पहले भी आपको बताया था कि किस तरीके से Wisdom Capital ने करोड़ों शेयर बाजार से जुड़े लोगों और Traders की आवाज बनकर SEBI के Peak Margin Circular को दिल्ली हाई कोर्ट में चुनौती दी थी, जिस पर माननीय न्यायालय ने SEBI से notice जारी करके 28 दिन के अंदर अंदर जवाब भी मांगा था। आपको बता दें कि इस मामले में SEBI न्यायालय से मुंह छुपाकर बचना चाहता है और जानबूझकर जवाब कोर्ट में दाखिल नहीं कर रहा है, जिससे बात पानी की तरफ बिल्कुल साफ हो जाती है कि दरअसल SEBI के पास Wisdom Capital द्वारा उठाए गए सवालों का कोई भी जवाब नहीं है। SEBI के इस रुख से जहां एक तरफ trading community और शेयर बाजार से जुड़े लोगों में भरी नाराजगी और बेबसी है, तो वहीं दूसरी तरफ Wisdom Capital ने आगे बढ़कर दिल्ली हाई कोर्ट में इस मामले में Reappeal कर दी है। Wisdom Capital के सीईओ मिस्टर देव मुखर्जी ने कहा है कि अगर मामले में जल्द सुनवाई नहीं हुई तो अवसर हानि की क्षतिपूर्ति नहीं की जा सकेगी। Wisdom Capital Traders की आवाज बनकर डटकर SEBI के हर पैंतरे का जवाब दे रहा है और माननीय दिल्ली हाई कोर्ट से मामले में तेजी से कार्यवाही कर INTRADAY ट्रेडिंग को बचाने के लिए Reappeal भी कर रहा है। बता दें, Wisdom Capital ने मार्केट डाटा का हवाला देकर कोर्ट को समझाने की कोशिश की कि नॉर्मल सिचुएशन में मार्केट वॉल्यूम्स 10 से 12% पर मंथ ग्रोथ करती है और जब भी मार्केट बुलिश और बेयरिश मोड में ट्रेंड करती है तो उस दौरान 20% वॉल्यूम ग्रोथ आसानी से हो जाती है। और अब जबकि मार्केट ने वेरियस पॉजिटिव क्लूज की वजह से अब तक की हिस्ट्री में सबसे फास्टेस्ट रैली की है और निफ्टी के 13,000 से 14,000 पहुंचाने में मात्र 37 दिन ही लिए हैं और 2300 प्लस पॉइंट्स की बिगेस्ट रैली की है। SEBI के Peak Margin Circular की वजह से न सिर्फ जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ होनी थी वो नहीं हो पाई है, बल्कि उसके उलट वॉल्यूम्स 28 तक गिर गई है, जो कि भारतीय शेयर बाजार के लिए खतरे की घंटी साबित हुआ है। इसी डेटा का हवाला देकर Wisdom Capital ने कोर्ट में जल्द से जल्द इस मामले में सुनवाई कर राहत देने की मांग की है। खैर, अब आप लोगों की इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट सेक्शंस में जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी हम इस मामले से जुड़े कोई भी अपडेट डालें तो आपको सबसे पहले मिले। और जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।